हेलो फ्रेंड्स, madhu kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही इजी तरीके से टेस्टी mutton curry की recipe शेयर करूँगी। एक बार आप मेरे तरीके से mutton curry ज़रूर बना कर देखिएगा, खाने में आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मटन को अच्छे से धो लेंगे। तो मैं यहाँ पे एक के जी मटन ले रही हूँ, लेकिन आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। तो चलिए इनको हम साइड में रखेंगे। अब यहाँ पे हमने छः मीडियम साइज़ प्याज को इस तरीक़ा से देखिए एकदम पतले पतले स्लाइस में काट ली हूँ। आप चाहे तो प्याज को बारीक बारीक टुकड़ों में काट के ले सकते हैं। इनको भी हम साइड में रख लेंगे और गैस पे चढ़ाएंगे कुकर। उसमें डालेंगे पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल। अगर आपको सरसों का तेल पसंद नहीं है तो कोई भी आप कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। और जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे हम दो तेज़पात, तीन सूखी मिर्चा, दो इलायची, दो दालचीनी, चार लौंग, एक जावित्री का टुकड़ा और एक चम्मच साबुत जीरा इसमें डाल देंगे। और इन सारे मसाले को हल्के फ्राई हम कर लेंगे। जब ये हल्के फ्राई हो जाएंगे तो इसमें हम डाल देंगे स्लाइस किया हुआ प्याज जो मैंने काट के रखी थी। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक प्याज का कलर डीप गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्राई करते समय ऐसे बार-बार चलाते रहेंगे ताकि प्याज चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्याज बहुत अच्छे से फ्राई गोल्डन कलर के हो गए हैं। इसमें हम डाल देंगे मटन। अब मटन को हम प्याज में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस टाइम गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे और दो से तीन मिनट तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। जब तक ये फ्राई हो रहे हैं तब तक हम चलिए फटाफट से इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग जार लिया है, उसमें डालेंगे चार लहसुन की कलियाँ जिसका छिलका मैंने उतार लिया है और इसके साथ ही डाल देंगे हम यहाँ पे कुछ खड़े मसाले। खड़े मसाले में मैंने लिया है दो छोटे दालचीनी के टुकड़े, एक जावित्री, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग और सत्रह से अठारह गोल मरीच और साथ ही में डाल देंगे एक चम्मच जीरा, डेढ़ इंच अदरक जिसको छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने काट के छिलका इसका उतार दिया था। अब डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा पानी और पानी डालकर इन मसालों को पीस लेंगे और बहुत ही इसका स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही स्मूथ इसका पेस्ट पीस के तैयार मैंने कर लिया है। अब हमारा मटन दो से तीन मिनट तक फ्राई हो चुका है और इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई मसाला और साथ ही में हम ऐड कर देंगे इसमें तीन बड़े चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालें और फिर इसे हम चला लेंगे। सारे नमक को इसमें मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम साथ ही में डाल देंगे छोटे चम्मच से तीन चम्मच हल्दी पाउडर फिर डाल देंगे यहाँ पे धनिया पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच जीरा पाउडर और तीन चम्मच मिर्चा पाउडर। मिर्चा पाउडर अपने अकॉर्डिंग डालें, जितना आप तीखा खाते हो, जितना आपको तीखा पसंद हो। और साथ ही में हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर कोई भी ब्रांच के आप डाल सकते हैं जो आपका फेवरेट हो। अब इन सारे मसालों को डालकर चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसे ढक के पाँच से छः मिनट तक इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकने देंगे। फिर इसे हम ढक्कन हटाएँगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि एक ही तरफ नीचे से जले नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले के साथ कितने अच्छे से कुक हो रहे हैं। फिर इसे हम ढक के लो फ्लेम पे छः से सात मिनट तक पकाएँगे। फ्रेंड्स, एक प्यारा सा आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसमें मैं रेसिपी किचन रिलेटिव वीडियो लाते रहती हूँ और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। हम अब इसका ढक्कन हटा के बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि नीचे से एक तरफ से जले नहीं। तो छः से सात मिनट तक इनको लो फ्लेम पे पकाते हुए हो चुका है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सारी चीज़ें बहुत ही बढ़िया से कुक हो गए हैं। कलर इसका देखिए पहले से डार्क हो गया है क्योंकि सारे मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुका है और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो बस अब हम डाल देंगे ग्रेवी के लिए दो कप पानी। तो जितना आपको ग्रेवी रखना है, कम या ज़्यादा, उतना आप पानी डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन हम लगा के लो फ्लेम पे दो सीटी लगाएँगे और दो सीटी जब लग जाएगा तो हाई फ्लेम करके तीन सीटी और लगा लेंगे। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और जब स्टीम बिल्कुल अच्छे से निकल जाएगा तो हम प्रेशर कुकर का ढक्कन हटाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस mutton curry बनके रेडी है एकदम आसान तरीके से। और आप देख सकते हैं हर एक मटन के पीसेस बहुत ही बढ़िया से गल गए हैं। और मैं आपको चलिए एक पीस तोड़ के दिखा देती हूँ कितने बढ़िया से गल कर सॉफ्ट हो गए हैं। हमारा मटन बहुत ही बढ़िया से कुक हुआ है। तो ना देरी करते हुए चलिए इसको हम गर्मा-गर्म सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर थोड़ा सा भी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली, अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा तैयार है सुपर डुपर डिलीशियस बिना झंझट वाली mutton curry एकदम नए तरीके से, नए टेस्ट में।
तो देखें ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और इसका टेस्ट खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना फ्रेंड्स, ये रेसिपी इतनी ज़्यादा ये डिलीशियस बनके तैयार होता है। फ्रेंड्स यकीन मानिए, हर बार आप मटन ऐसे ही बनाएंगे और जिनको आप ये मटन बनाकर खिला देंगे ना, वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और पूछेंगे ज़रूर आपने इसे बनाया कैसे है। तो फ्रेंड्स इस आसान तरीके से बिना झंझट वाली super duper delicious mutton curry बनाएं, खाएं और इंजॉय करें। फिर मैं आप सबसे न्यू रेसिपी के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।